ये बात मैं हमेशा बोलता हूँ क्योंकि ये फैक्ट है इस बात का। आप अगर देखोगे होंडा यूज़र हो अगर आप, साइज एसयूवी का जो मार्केट है ना, इसमें सारे इंजन लगभग नेचुरल एस्पिरेटेड है। सिर्फ मैक्सिमम मैं एक्सटेंड करवाता हुआ 10 साल तक लेके जा सकता हूँ। अमेज पे है, सिटी पे है। यस, अगर ये गाड़ी Honda Elevate अगर मान के चलो आप 80 पे आप क्रूज कर रहे हो गाड़ी को, 10 इंडिया में रुकने का प्लान है और लंबा गेम हमें खेलना है। भाई फाइनली हमें होंडा की तरफ से उसकी एक नई एसयूवी देखने को मिल रही है। बहुत ही जल्द ये इंडियन मार्केट में आने वाली है इसी साल फेस्टिव सीजन पे। जी हाँ, बात हो रही है होंडा की Elevate की। और आज इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करेंगे, अगर आप लोग गाड़ी का प्लान कर रहे हो, सोच रहे हो इस गाड़ी की बुकिंग के लिए जो कि नेक्स्ट मंथ से स्टार्ट है, तो क्या-क्या फैक्टर आप लोगों को ध्यान में रखने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है उस चीज़ के ऊपर, किस तरीके से इस मार्केट को ये चेंज कर सकती है। भाई इसका कंपटीशन भी समझेंगे। हालांकि मिड साइज एक एसयूवी कार है, डायरेक्ट राइवल हमारा क्रेटा, सेल्टॉस इनसे हो रहा है, लेकिन अभी भी कई ऐसे फैक्टर हैं जहां पे ये गाड़ी थोड़ा बहुत 19-20 कम जा रही है। ये भी थोड़ा हम समझेंगे, बात करेंगे इसी बारे में, सो that आपका बाइंग डिसीजन और बेटर स्ट्रॉन्ग हो सके अपनी नई कार के लिए। सो, जय हिंद दोस्तों, welcome to my YouTube channel. मैं हूं Sanchit Saxena और अब हम इस वीडियो को स्प्लिट कर रहे हैं चार पार्ट्स में। सबसे पहले समझते हैं Market Share के बारे में। यार आप ये देखो कि होंडा जो कंपनी है कॉन्टिन्यूसली डी ग्रोथ होती जा रही थी। लास्ट ईयर अगर मैं बात करूं तो माइनस फोर्टी थ्री परसेंट का Market Share पे बैठा है, मतलब कॉन्टिन्यूसली कम होता जा रहा है, डी ग्रोथ होता जा रहा है मार्केट में। क्यों? क्योंकि यार कोई एसयूवी नहीं थी। लास्ट होंडा की जो एसयूवी आती थी, होंडा सीआरवी, 2020 में डिसकंटिन्यू हो गई। उसके बाद में कुछ नहीं था होंडा पे। सिविक कब आई कब गई किसी को नहीं पता। साथ ही साथ आप ये देखो होंडा की अमेज और होंडा सिटी दो ही प्रोडक्ट से ये लोग गेम खेल रहे थे इंडिया के अंदर। दो प्रोडक्ट के दम पे आप देखो इतना बड़ा सर्विस नेटवर्क कैसे मैनेज हो पा रहा था, बड़ा मुश्किल था। लेकिन यहाँ होंडा ने अपनी नई कार Elevate लाके ये तो फाइनली मतलब ये तो सबको शो कर दिया कि भाई देखो इंडिया में रुकने का प्लान है और लंबा गेम हमें खेलना है। जिस हिसाब से हम टू व्हीलर में एक अच्छे Market Share पे बैठे हैं, हमें वैसी फिर से पहले जैसी लीगेसी बनानी है इस एसयूवी के मार्केट में भी। तो अब आप ये देखो कि Market Share पे हो सकता है थोड़ा बहुत इंप्रूव हो सकता है, क्या पड़ेगा, बहुत अच्छा Market Share पे इस पे इंप्रूवमेंट आने वाली है इस गाड़ी से। अब देखो इसका इंजन, यार 1500 सीसी आईवीटेक इंजन यूज़ हुआ है, जो कि आप देखो इसका होंडा सिटी के अंदर सेम वही इंजन आ रहा है। तो ये 4 सिलेंडर नेचुरल एस्पिरेटेड है, जो कि 121 पीएस की पावर और 145 न्यूटन के टॉर्क पे आ रहा है। पहली चीज़ तो देखने वाली बात यह है कि ये जो इंजन है ना, एक ट्राइड एंड टेस्टेड इंजन है, प्रूवन इंजन है, नॉट इन द इंडिया, पूरे ग्लोबल पे।
एक अच्छे लेवल का इंजन है, दूसरा बेटर रिस्पॉन्स है। नेचुरल एस्पिरेटेड होने के बावजूद भी ना काफ़ी बेहतर इस गाड़ी का इंजन का रिस्पॉन्स है। प्लस ज़्यादा बेहतर टॉर्क डिलीवरी करता है ये इंजन कम आरपीएम पे। तो एक ये सबसे बड़ा एडवांटेज है इस इंजन के साथ में। क्यों? क्योंकि वियर एंड टीयर पार्ट इसमें काफ़ी कम है, क्योंकि आपको मैक्सिमम टॉर्क कम आरपीएम में मिल जाएगा तो कम से कम वियर एंड टीयर होगा, एनवीएच गाड़ी में कम होगा, प्लस कॉस्ट इफेक्टिव और ओवरऑल अच्छी लो कॉस्ट ऑफ ओनरशिप पे ये गाड़ी रहने वाली है। एक चीज़ और है भाई, गाड़ी का ये जो आईवीटेक इंजन आता है ना, काफ़ी अच्छी बेहतर माइलेज देता है। अब पावर टॉर्क के मामले में तो ठीक है यार इंजन, लेकिन इस इंजन को और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग जो बना रहा है वो इसका ट्रांसमिशन बना रहा है। Honda Elevate में सिक्स स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन आ रहा है, इसके साथ सीवीटी ट्रांसमिशन में भी ये गाड़ी आ रही है। तो बात कर लेते हैं सिक्स स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन की। आप सबसे पहले देखो कि गाड़ी का जो छठा गियर है ना, वो है ओवरड्राइव गियर। अभी होगा क्या, Honda Elevate अगर मान के चलो आप 80 पे आप क्रूज कर रहे हो गाड़ी को, टेंटेटिवली अगर ये 80 की स्पीड पे 2600 से 2700 आरपीएम पे अगर होगी, तो अगर एक छठा गियर गाड़ी में होगा एडिशनल, तो कार को फायदा क्या हो रहा है, कम से कम 2400 से 2500 आरपीएम पे वो गाड़ी आ जाएगी। ये एक एस्टिमेटेड है क्योंकि मैंने अभी तक गाड़ी नहीं चलाई, लेकिन ओवरड्राइव गियर से बेनिफिट क्या हो रहा है कि लो आरपीएम पे हमें ज़्यादा टॉर्क मिल गया, जिससे आप देखो एक तो लो एनवीएच होगा केबिन में, कार के अंदर अगर आप हाईवे पे क्रूज कर रहे हो तो बेटर फैमिली के साथ में आप अपना टाइम स्पेंड कर सकते हो, कोई शोर शराबा ज़्यादा नहीं होगा। दूसरा, इंजन में वियर एंड टीयर काफ़ी कम होगा, जिससे आपकी ओवरऑल जो मेंटेनेंस कॉस्ट है ना वो भी काफ़ी कम होगी। गाड़ी बेटर माइलेज भी देगी, क्यों? क्योंकि इंजन ज़्यादा स्ट्रगल नहीं कर रहा होगा। अब यहीं पे अगर मैं बात करूं इस होंडा की लास्ट एसयूवी का, तो लास्ट हमें सीआरवी ही थी जो हमें देखने को मिली थी और 2020 में ये डिसकंटिन्यू हो गई थी। आप आज देखो, लास्ट ईयर अगर मैं Market Share ओवरऑल होंडा का देखूं तो 2.4% का Market Share है और होंडा पूरे इंडिया के अंदर छठे नंबर पे रैंक कर रहा है। आप देखो दो ही प्रोडक्ट थे जिनके दम पे सर्वाइव कर रहा था, तो Market Share तो कम होएगा ही। लेकिन अब बात करते हैं इसके इंजन के स्पेसिफिकेशंस पे और इसके सेगमेंट पे। मैंने बोला मिड साइज सेगमेंट का ये मार्केट है जहाँ पे Honda Elevate स्टैंड कर रहा है। एक monocoque frame front wheel drive पे ये गाड़ी है। यहीं पे आप इसके राइवल देखो तो क्रेटा है, सेल्टोस है, ग्रैंड विटारा है, कुशाक, टाइगून, ये सारी की सारे इसके राइवल्स हैं। सबसे पहले तो जो ये मिड साइज एसयूवी का जो मार्केट है ना, इसमें सारे इंजन लगभग नेचुरल एस्पिरेटेड है, सिर्फ स्कोडा और फॉक्सवैगन को छोड़ के। अभी क्या है, उनके जो इंजन है वो थ्री सिलेंडर पे हैं और बाकी इंजन सारे कंपटीशन के फोर सिलेंडर पे है। Honda Elevate की जो पावर है ना, 121 पीएस, इस पूरे सेगमेंट के अंदर सबसे ज़्यादा है।
फ़ायदा ज़्यादा पावर से ये रहेगा कि गाड़ी का टॉप स्पीड थोड़ा सा बेहतर होगा एज़ कंपेयर टू अदर। और टॉर्क में बात कर लेते हैं तो टॉर्क 145 न्यूटन है, लेकिन आप ये देखो कि ये ज़्यादा फ़र्क नहीं है। क्रेटा में 144 आता है, सेल्टॉस में 144 आता है, तो इतना खासा फ़र्क नहीं आ रहा। बट फ़र्क जो आ रहा है वो इसके आरपीएम पे आ रहा है। भाई Honda Elevate में जो टॉर्क 145 न्यूटन का मिल रहा है हमें, वो 4300 आरपीएम पे मिल रहा है मैक्सिमम टॉर्क। यहीं आप देखो क्रेटा और सेल्टॉस में 144 न्यूटन का जो टॉर्क आ रहा है वो 4500 आरपीएम पे आ रहा है। तो यहाँ पे 200 आरपीएम का फ़र्क आ रहा है। तो 200 आरपीएम के डिफरेंस में आपको एक न्यूटन कम टॉर्क मिल रहा है क्रेटा और सेल्टॉस में। तो फ़ायदा क्या हो रहा है, Honda Elevate के पास में ये एडवांटेज है कि पार्ट्स में वियर एंड टीयर कम हो रहा है। जो बात मैंने आपको शुरू में समझाई थी कि बेटर टॉर्क डिलीवरी है आई वीटेक इंजन की लो आरपीएम पे। तो दोस्त 200 आरपीएम पे भी काफ़ी ज़्यादा फ़र्क पड़ता है ओवरऑल मेंटेनेंस का, पार्ट्स के वेयर एंड टीयर का और माइलेज का। करेक्ट हो गई ये बात। अब यहीं पे आप बात करते हैं कुशाक और टाइगून की, तो यार देखो इनका तो टॉर्क काफ़ी ज़्यादा हाई है, 178 न्यूटन के टॉर्क पे ये आ रहे हैं। टेंटिवली 1750 से 4500 आरपीएम के आसपास ये हमें देखने को मिल रहा है। तो ऑब्वियस है एक टर्बो चार्ज इंजन होने का एडवांटेज स्कोडा और फॉक्सवैगन के पास में है, बहुत सही है ये चीज़ जो इनके पास है। बट यहाँ पे इस पूरे मिड साइज एसयूवी के मार्केट में अगर मैं बात करूँ ना गाड़ियों के नंबर्स की, तो 12 से तेरह हज़ार हर महीने क्रेटा बिकती है। पूरे के पूरे अगर हुंडई पोर्टफोलियो को मैं उठा लूँ तो हुंडई पोर्टफोलियो की सबसे ज़्यादा जो बिकने वाली कार है वो क्रेटा है। 12 से तेरह हज़ार नंबर कर रही है गाड़ी ये अपने इस पूरे मार्केट में। अब यहीं पे सेल्टोस ले लो और नेक्सा की एक ग्रांड विटारा ले लो, तो ये भी यहाँ पे टेंटेटिवली सात से साढ़े सात हज़ार यूनिट कर रही है। तो हालांकि अपना हुंडई और सेल्टोस जो है दोनों के दोनों लगभग सेम उस पर आ रहे हैं, बट आप यहाँ पे देखो मारुति सुजुकी ग्रांड विटारा आपको सीएनजी पे भी देखने को मिल रही है, पेट्रोल पे भी मिल रही है और हाइब्रिड पे भी देखने को मिल रही है। गाड़ी में एक ये थोड़ा सा पॉइंट एक बेहतर है जो ग्रांड विटारा के पास है कि कस्टमर को ना ऑप्शन बहुत ज़्यादा आप लोगों को मिल जाएंगे। लेकिन यहाँ पे यही ग्रांड विटारा पे अगर मैं बात करूँ तो ट्रांसमिशन फाइव स्पीड मैनुअल का आ रहा है। तो जो मैंने आपको पहले एग्जांपल समझाया था ना कि फाइव स्पीड पे अगर 80 की स्पीड पे गाड़ी चल रही है, टेंटेटिवली इतने आरपीएम पे होगी, तो वो चीज़ आपको फ़र्क पता लग जाएगा जिस दिन आप ग्रांड विटारा या हाई राइडर चला लोगे। तो टोयोटा हाई राइडर की बात कर रहा हूँ, सेम ही उस पर प्लेटफॉर्म पे है।
तो वो आपको ना फ़र्क पता लग जाएगा। तो शोर शराबा एनवीएच उसमें थोड़ा सा ज़्यादा होगा क्योंकि वो फाइव स्पीड मैनुअल पे है। और बाकी यहाँ पे अगर मैं क्रेटा सेल्टॉस इनकी बात कर लूँ तो यस ये सिक्स स्पीड ट्रांसमिशन पे आ रहे हैं और Honda Elevate भी सिक्स स्पीड पे है, तो ये बेहतर है। अब माइलेज देखो एज ऑफ now define नहीं है, तो इस पर मैं कोई बात नहीं करूँगा और मैं अपनी वीडियोस में माइलेज पे मैं पहले भी बात नहीं करता क्योंकि वो टोटली डिपेंड है आपके गाड़ी चलाने के ऊपर कि आप किस तरीके से ड्राइव कर रहे हो, राइट। बात आती है ट्रांसमिशन ऑप्शन की, तो यहाँ पे Elevate के पास में सीवीटी भी है ऑटोमेटिक के, उसमें क्रेटा पे भी सीवीटी है, सेल्टॉस पे भी है, लेकिन ग्रैंड विटारा और हाई राइडर पे टॉर्क कन्वर्टर बेस्ड ट्रांसमिशन है जो कि सिक्स स्पीड का है। तो टॉर्क कन्वर्टर पे क्या है कि टॉर्क कन्वर्टर मतलब प्योर ऑटोमेटिक, उस पे अच्छी बात यह है कि जर्क उस पर काफ़ी कम है गियर शिफ्टिंग के टाइम पे, बट थोड़ा दिक्कत क्या है कि वो एक्सपेंसिव ज़्यादा होता है as compare to CVT. Maintain करना थोड़ा सा टफ है, सीवीटी में ओवरऑल मेंटेनेंस कम है as compare to torque converter type transmission. तो सीवीटी इसमें सही है और ज़्यादा हैवी टॉर्क सीवीटी नहीं ले सकता, लेकिन हमें कोई ज़रूरत भी नहीं है क्योंकि ये जनरली जो व्हीकल है मिड साइज एसयूवी आज के टाइम में जो इंडिया मार्केट के अंदर है, ये जनरली सारी फ्रंट व्हील ड्राइव और मोनोकॉक फ्रेम के ऊपर है, तो इतना हमें ज़रूरत नहीं है ज़्यादा हैवी टॉर्क का। क्यों? क्योंकि हमें ऑफ रोडिंग नहीं करनी और कुछ ऐसा नहीं कि लैडर ऑन फ्रेम पे तो गाड़ी का वेट बहुत ज़्यादा होगा, तो चलेगा सीवीटी ट्रांसमिशन इसमें चलेगा। ओवरऑल देखो पावर टू वेट रेशियो की बात करूं या टॉर्क टू वेट रेशियो की मैं बात करूं, ये स्पेक्स अभी मैं मेरे पास में नहीं है क्योंकि गाड़ी का वेट, कर्व वेट की मेरे को ज़रूरत है, तो वो एज ऑफ नाउ नहीं है, बट मुझे लगता है Elevate का काफ़ी बेहतर होगा एज़ कंपेयर टू इसके कॉम्पिटिशन, क्यों पावर टॉर्क ज़्यादा है इसलिए। देखेंगे खैर जब ये फिगर आएगा। तो वही अब बात करते हैं Honda Elevate की डायमेंशंस की। सबसे पहले यार देखो, मैं अगर लेंथ की बात करूं, मैं यहाँ पे क्रेटा, सेल्टॉस और ग्रैंड विटारा इसी पे ज़्यादा बात करूंगा क्योंकि यही थोड़ा एक मेरे को लगता है पोटेंशियल वो है, सबसे ज़्यादा मिड साइज सेगमेंट पे यही चीज़ डोमिनेट कर रही हैं तीनों गाड़ियाँ। तो लेंथ में अगर मैं बात करूँ 4312 mm की लेंथ है जो कि क्रेटा से ज़्यादा है और सेल्टॉस से 3 mm कम है, तो क्रेटा से 12 mm की लेंथ ज़्यादा है, ठीक है। अब चौड़ाई भी बात कर लेते हैं। चौड़ाई में 1790 mm की गाड़ी की चौड़ाई है जो कि सिमिलर है क्रेटा से, बट सेल्टॉस से 10 mm कम है। तो यहाँ पे तो यही है, और बाकी ग्रैंड विटारा से आप 5 mm कम मान सकते हैं, है कम, तो यही है चौड़ाई पे। अब हाइट पे एक बार बात कर लेते हैं। तो हाइट में अगर मैं बात करूँ तो 1650 mm की हाइट है, यहाँ पे बेटर है एज़ कंपेयर टू क्रेटा और सेल्टॉस। यहीं ग्रैंड विटारा पे भी बात करूँ तो यस इससे भी बेहतर है। तो हाइट तो बढ़िया है, हमें हेडरूम अच्छा देखने को मिलेगा गाड़ी में। यहीं पे व्हील बेस की बात करें तो 2650 mm का गाड़ी में व्हील बेस है, जो कि 40 एम एम क्रेटा और सेल्टॉस से ज़्यादा है और ग्रांड विटारा से 50 एम एम ज़्यादा हमें देखने को मिल रहा है। तो बेटर व्हील बेस है तो लेग रूम मेरे हिसाब से केबिन जो है काफ़ी अच्छा स्पीशियस होगा। बैठेंगे गाड़ी में तब पता लग पाएगा कि कितना है, कैसे है। अब यहीं पे हम आगे बात करते हैं गाड़ी की ग्राउंड क्लियरेंस की। तो इस ओवरऑल मिड साइज सेगमेंट में सबसे ज़्यादा गाड़ी की ग्राउंड क्लियरेंस है, जो कि यहाँ पे हमें 220 एम एम की देखने को मिल रही है। इसी के साथ में बूट स्पेस भी इसका इस पूरे सेगमेंट में सबसे ज़्यादा है, तो 458 लीटर का हमें बूट स्पेस देखने को मिल रहा है। तो भाई अब बात करते हैं व्हील बेस की। 2650 एम एम का व्हील बेस है, क्रेटा से भी ज़्यादा है, सेल्टॉस से भी ज़्यादा है, ग्रांड विटारा से भी ज़्यादा है। आप ये देखो इस गाड़ी का जो व्हील बेस है ना, अपना स्कोडा कुशाक और फॉक्सवैगन टाइगून को हिट कर रहा है, बस एक एम एम कम है, बाकी बढ़िया है। तो लेग रूम काफ़ी बेहतर इस गाड़ी में होने वाला है। बाकी बैठेंगे तब एक बार पता करेंगे कि कैसा स्पेस है इसमें अंदर। तो लास्ट हम बात करते हैं गाड़ी के प्राइस की। तो मेरे हिसाब से टेंटेटिवली जिस हिसाब से अभी गाड़ी की स्पेसिफिकेशन है, सारी चीज़ें बताई गई हैं होंडा की तरफ से, तो ये गाड़ी 13 से 16 लाख के बीच में होनी चाहिए। आप देखो होंडा पे सबसे बड़ा एक एडवांटेज है कि एक तो इसकी लो कॉस्ट ऑफ ओनरशिप है, सर्विस काफ़ी सस्ती है एज़ कंपेयर टू हुंडई या किया। ये बात मैं हमेशा बोलता हूँ क्योंकि ये फैक्ट है इस बात का। आप अगर देखोगे होंडा यूज़र हो अगर आप, तो आपको पता है कि भाई कितनी बेटर सर्विस होंडा देता है as compare to other market OEM। इसके साथ में आप देखो होंडा पे एक सबसे बड़ा एडवांटेज है इसकी वारंटी। मैक्सिमम मैं एक्सटेंड करवाता हुआ 10 साल तक लेके जा सकता हूँ। अमेज पे है, सिटी पे है, 10 साल तक की वारंटी है, तो काफ़ी अच्छी एक पीस ऑफ माइंड इसका ओवरऑल ओनरशिप रहने वाला है। Low cost of ownership cost रहेगी गाड़ी की, तो काफ़ी अच्छा बेहतर चॉइस ये बन सकती है। बट लास्ट में हम अभी बात करते हैं क्या क्या चीज़ें और होती तो बेटर होता। यार मेरे को जो आज लगती है ना बात, आप देखो ग्रांड विटारा जो आती है वो सीएनजी के भी ऑप्शन पे है। सीएनजी एक सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है कि एक बाई फ्यूल एटलीस्ट आना चाहिए गाड़ी में, और ऐसा नहीं है कि होंडा के लिए बाई फ्यूल नया है। एक टाइम पे होंडा अमेज भी सीएनजी पे आई थी, तो यस अगर ये गाड़ी सीएनजी पे होगी तो और भी बेहतर ये वैल्यू प्रपोजिशन बन सकती है। साथ ही साथ में अगर मैं Elevate पे बात करूँ, ये गाड़ी एटलीस्ट माइल्ड हाइब्रिड पे तो होनी चाहिए थी। स्ट्रॉन्ग तो मैं नहीं बोलता कि स्ट्रॉन्ग तो थोड़ा हो सकता है कि काफ़ी एक्सपेंसिव हो जाता, लेकिन एटलीस्ट माइल्ड हाइब्रिड के साथ में ये गाड़ी होती तो थोड़ा सा और बेहतर हो सकता था इसमें ऑप्शन।
तो मेरे को ये दो चीज़ें इसके थोड़ी सी दिक्कत लगती है। इनिशियली अगर इस गाड़ी को सीएनजी के साथ भी लेके आ जाएं तो बढ़िया हो सकता है, इसका अच्छा मार्केट और बेटर ये पकड़ सकती है। बाकी देखते हैं, आप लोग बताओ आपकी क्या राय है इस बारे में। बाकी ओवरऑल अगर मैं बात करूं तो यस, एक बेटर चॉइस है आपके लिए। अगर आप प्लान कर रहे हो Honda Elevate तो यस गो फॉर it भाई, वर्थ इट कार होगी। आप देखो नो डाउट क्रेटा है, बिकती है सबसे ज़्यादा, बट एक ओवरऑल जो वैल्यू फॉर मनी अब आपको देने वाली है ना गाड़ी, एक अच्छा लो कॉस्ट ऑफ ओनरशिप, अच्छी प्रोडक्ट की क्वालिटी, अच्छी रिलायबिलिटी, अच्छी बिल्ड क्वालिटी, वो आपको अब होंडा देने वाली है। बिल्कुल क्लियर है ये वाली बात। अब इंडिया के लिए ना ये बिल्कुल गेम चेंज होने वाला है होंडा की अपनी इस एसयूवी से। तो बाकी आप लोग अपना ओपिनियन बताओ, आपको ये वीडियो कैसी लगी, आपके क्या पॉइंट्स हैं, मेरे को ज़रूर कमेंट्स में बताओ। And thank you so much for watching. अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हैं तो यस इसको सब्सक्राइब कीजिए, प्लस इस वीडियो को शेयर करो। जो भी लोग Honda Elevate देख रहे हैं या मिड साइज एसयूवी में थोड़ा सा कुछ कंफ्यूजन है या प्लान कर रहे हैं। Thank you so much for watching. मैं हूं Sanchit Saxena.